सब्सक्राइब कीजिए asset yogi चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट फाइनेंस वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार, मेरा नाम मुकुल है और asset yogi में आपका स्वागत है, जहां हम फाइनेंस और रियल एस्टेट की नॉलेज को लॉक नहीं अनलॉक करते हैं। काफी सारे सब्सक्राइबर्स मुझसे पूछते हैं कि क्या हम अग्रीमेंट टू सेल या अग्रीमेंट फॉर सेल से प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं या जनरल पावर ऑफ अटॉर्नी से हमारे नाम पे प्रॉपर्टी आ जाएगी क्या। देखिए, इसमें काफी कंफ्यूजन है। बहुत सारी प्रॉपर्टीज आज भी gpa पे लोग बेच देते हैं, बट ये लीगली ठीक नहीं है तरीका, और इसके क्या लिमिटेशंस हैं, क्या रिस्क्स हैं, इस वीडियो में मैं इन सारी बातों पे थोड़ी सी रोशनी डालूंगा और आपको क्या बातों का ध्यान रखना चाहिए, किस तरीके से एक्चुअली ओनरशिप ट्रांसफर होती है, ये सारी बातों पे हम थोड़ा सा डिटेल में देखेंगे। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, जिससे आपको एग्जैक्टली समझ में आ जाए कि टाइटल कैसे ट्रांसफर होता है और आप एक्चुअली टाइटल ओनर कैसे बनते हैं। तो चलते हैं सीधा ब्लैक बोर्ड की तरफ। तो चलिए इसको एक एग्जांपल से समझते हैं। मान लीजिए ये एक प्रॉपर्टी है, ये इसका ओरिजिनल टाइटल ओनर है। अब टाइटल ओनर का मतलब है उसके नाम पे एग्जैक्टली प्रॉपर्टी के पेपर्स हैं, that is sale deed या Conveyance Deed इस टाइटल ओनर के नाम पे है, तभी हम उसको टाइटल ओनर बोलेंगे। अगर ये अपनी प्रॉपर्टी बेचना चाहता है तो एक ये मान लीजिए Sale Deed एग्जीक्यूट करता है, ये नया बायर है, तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, इस तरीके से आराम से प्रॉपर्टी सेल हो सकती है। अब दूसरा ऑप्शन मार्केट में यह भी होता है, काफी लोग एग्रीमेंट टू सेल या जनरल पावर ऑफ अटॉर्नी पे प्रॉपर्टी बेच देते हैं। अब अग्रीमेंट टू सेल या जनरल पावर ऑफ अटॉर्नी पे जो सेल है वो नहीं मानी जाती है, ये ओरिजिनल टाइटल ओनर नहीं माने जाएंगे। अब इस तरीके की काफी प्रॉपर्टीज बिकती हैं, दिल्ली में भी बिकती हैं और भी बहुत सारी जगह पे ऑल ओवर इंडिया बिकती हैं, लेकिन ये वैलिड सेल नहीं मानी जाती है, टाइटल ट्रांसफर नहीं माना जाता है, तो gpa holder माना जाएगा ये जो भी है। अब gpa का पर्पस क्या है? gpa में खाली एक स्पेसिफिक टास्क करने के लिए पावर मिलती है। मान लीजिए ये जो ओरिजिनल टाइटल ओनर है ये कहीं इंडिया से बाहर रहता है और इसके पास टाइम नहीं है, वो नहीं आ सकता है किसी रीजन की वजह से, या कोई बीमार है, कोई कंडीशन ऐसी नहीं है, कोई अर्जेंसी है, नहीं आ सकते हैं किसी वजह से Sale Deed रजिस्टर कराने के लिए, तो ऐसे केस में gpa दे सकते हैं वो किसी अपने रिलेटिव को, या फिर अगर मान लीजिए वो रेंट भी नहीं कलेक्ट कर सकते हैं, मान लीजिए इंडिया से बाहर रहते हैं, वो प्रॉपर्टी मेंटेन करवाना चाहते हैं, रेंट कलेक्ट करवाना चाहते हैं किसी और से, तो भी gpa दे सकते हैं, लेकिन gpa से टाइटल ट्रांसफर नहीं होता है। तो gpa क्या कर सकता है? gpa उसको फर्दर सेल कर सकता है। अब ये जो gpa है, जनरल पावर ऑफ अटॉर्नी जिनको मिली है, ये फाइनल सेल कर सकते हैं किसी थर्ड पर्सन को, तो ये थर्ड पार्टी हो गए, तो ये फाइनली न्यू टाइटल ओनर होंगे। अगर Sale Deed रजिस्टर हो जाती है उसी केस के अंदर आपका टाइटल ट्रांसफर माना जाता है। तो अगर हम क्विक फैक्ट्स की बात करें तो टाइटल ट्रांसफर, जैसा हमने पहले आपसे बात करी कि रजिस्टर्ड डीड होती है तभी माना जाता है, आपको Stamp Duty और Registration चार्जेस भरने होंगे तब तक। अगर आप ये Stamp Duty नहीं भरेंगे और अपनी Sale Deed को रजिस्टर नहीं कराएंगे सब रजिस्ट्रार ऑफिस में, तो टाइटल ट्रांसफर नहीं माना जाएगा।
तो जैसा मैंने पहले कहा, gpa से टाइटल ट्रांसफर नहीं होता है और ना ही एग्रीमेंट टू सेल से टाइटल ट्रांसफर होता है। gpa से हमने ऑलरेडी बात कर ली कि कुछ टास्क करने के लिए दी जाती है gpa. एग्रीमेंट टू सेल खाली एक सेल एग्रीमेंट है कि हम फाइनली sale deed एग्जीक्यूट कर लेंगे। एग्रीमेंट टू सेल से भी टाइटल ट्रांसफर नहीं होता है। तो जब तक sale deed एग्जीक्यूट करके या Conveyance Deed या कोई गिफ्ट डीड एग्जीक्यूट करके उसको रजिस्टर नहीं किया जाएगा, Stamp Duty नहीं भरी जाएगी, तब तक टाइटल ट्रांसफर नहीं माना जाएगा। इनफैक्ट एक दो हज़ार ग्यारह के अंदर सुप्रीम कोर्ट की रूलिंग भी आई थी जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने क्लियरली बोला है कि gpa के थ्रू टाइटल ट्रांसफर नहीं हो सकता है और gpa के थ्रू जितने भी ट्रांजैक्शन हो रहे हैं उनको रद्द माना जाएगा, वो टाइटल ट्रांसफर नहीं माने जाएंगे। हाँ, इसका मतलब ये नहीं है कि gpa की वैल्यू खत्म हो गई। gpa की जिस चीज के लिए दी गई है, जो भी सर्टेन टास्क्स हैं वो वैलिड है। अगर मान लीजिए सेल करने की अथॉरिटी है इस gpa को, तो वो सेल कर सकता है, जैसे हमने इस प्रोसेस में देखा, और ट्रांसफर कर सकता है किसी थर्ड पर्सन को, उसके अपने नाम पे वो ट्रांसफर नहीं हो सकती प्रॉपर्टी। तो जैसा हमने कहा कि gpa के कुछ स्पेसिफिक टास्क होते हैं, वो रेंट कलेक्ट कर सकता है on behalf of title owner, property को मेंटेन कर सकता है और प्रॉपर्टी की सेल कर सकता है। और जब हम यहाँ property sale की बात करते हैं तो gpa को भी रजिस्टर कराना होता है। एक तो Sale Deed को रजिस्टर कराना होगा और साथ में इस gpa को भी रजिस्टर कराना होगा, तभी वो फाइनल टाइटल ट्रांसफर माना जाएगा। और gpa property पे अगर कोई gpa ली है किसी ने और उसके हिसाब से वो अपनी ओनरशिप क्लेम करता है, तो ऐसी gpa property पे लोन भी नहीं मिलता है। इस बात का भी आपको थोड़ा सा ध्यान रखना चाहिए। तो ये थे सारे कुछ gpa property से रिलेटेड क्विक फैक्ट्स। तो अगर आप मेरी एडवाइस पूछेंगे तो मैं gpa करने के लिए, अगर आपकी कोई प्रॉपर्टी खरीदना चाह रहे हैं आप और उसे gpa पे मिल रही है आपको वो प्रॉपर्टी, तो मैं एडवाइस नहीं करूंगा कि आपको gpa से अपनी प्रॉपर्टी ट्रांसफर करानी चाहिए। आपको एक ऐसी प्रॉपर्टी खरीदनी चाहिए जिसके सारे टाइटल्स क्लियर हैं और Sale Deed एग्जीक्यूट हो सकती है उसकी।
उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो इसको लाइक और शेयर जरूर कर लें। अगर आपके कुछ सुझाव हैं या आप कोई टॉपिक सजेस्ट करना चाहते हैं फ्यूचर वीडियोस के लिए तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कर सकते हैं। मैं हर रोज फाइनेंस के इसी तरीके के इंटरेस्टिंग वीडियोस लेके आता रहता हूं, तो आपने अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे से सब्सक्राइब करके अपने फोन में बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें, जिससे आपको मेरे लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक सीखते रहिए, कमाते रहिए और हमेशा की तरह खुश रहिए।